दोस्तों आईपीएल की सारी टीम्स UAE पहुंच चुकी है और सब अपने अपने बेस का इंतज़ाम कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, UAE में सारी सारी टीमें अपने बेस का, कैंप का, प्रैक्टिस एरिया का इंतज़ाम कर रही है। तो दोस्तों अपन एक एक करके बात करते हैं कि कौन सी टीम कहाँ पे UAE में ठहरी हुई है। तो दोस्तों सनराइज हैदराबाद, जिसके डेविड वार्नर कैप्टन है। दोस्तों सनराइज हैदराबाद की टीम दुबई में ठहरने की इंतज़ाम कर रही है। जी हाँ दोस्तों, टीम मैनेजमेंट ट्राई कर रहा है कि गोल्फ रिजॉर्ट बुक कर दिया जाए दुबई में टीम के लिए पूरे तीन महीने के लिए। तो दोस्तों ये जो गोल्फ रिजॉर्ट है ये सनराइजर्स हैदराबाद बुक करने के लिए ट्राई कर रही है और दोस्तों दुबई में ये रुकने की कोशिश कर रही है। तो दोस्तों इसके बाद बात करते हैं दूसरी टीम की, जिसका नाम है Mumbai Indians. तो Mumbai Indians के कैप्टन है Rohit Sharma और ये टीम है नीता अंबानी की। दोस्तों नीता अंबानी ट्राई कर रही है कि अबू धाबी में इस टीम को रोकने की जगह दी जाए। जी हाँ दोस्तों, दुबई से अबू धाबी का रास्ता बाय रोड लगभग 80 टू 90 मिनट्स का है। और दोस्तों ये होटल्स में रुकने की ट्राई नहीं कर रहे हैं, ये प्राइवेट रिजॉर्ट या प्राइवेट अपार्टमेंट अबू धाबी में ढूंढ रहे हैं ताकि वो पब्लिक के साथ, पब्लिक के कांटेक्ट में ना आ पाए और सेफली रह पाए। तो दोस्तों नीता अंबानी बहुत ज़्यादा पैसा खर्च कर रही है Mumbai Indians पे और अबू धाबी में उनको ठहरने के लिए और प्रैक्टिस एरिया का इंतज़ाम करवा रही है। तो दोस्तों ये थी Mumbai Indians की रुकने की फैसिलिटीज़। उसके बाद चलते हैं Kolkata Knight Riders, जो कि किंग खान, जी हाँ दोस्तों शाहरुख खान की टीम है। शाहरुख खान भी अबू धाबी में अपनी टीम के लिए जगह बनाने की कोशिश कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, शाहरुख खान अबू धाबी में ही अपनी टीम का BASECAMP बनाने की कोशिश कर रहे हैं और वो सोच रहे हैं कि हम किसी रिजॉर्ट में ट्राई करें। जी हाँ दोस्तों, शाहरुख खान की जो टीम है, मैनेजमेंट टीम है, वो सादिया सदियत रोतान रिजॉर्ट में ट्राई कर रही है कि उनको जगह मिल जाए इस रिजॉर्ट में। जैसे कि आपको इमेजेस दिख रही हैं दोस्तों, ये वही रिजॉर्ट है जिसमें किंग खान अपनी टीम को ठहराने के लिए और प्रैक्टिस एरिया प्रोवाइड कराने के लिए अबू धाबी में ट्राई कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, वो होटल्स में ट्राई नहीं कर रहे हैं, रिजॉर्ट में ट्राई कर रहे हैं ताकि उनकी टीम सेफ रहे और वो अच्छे से खेल पाए और पब्लिक के कांटेक्ट में ना आ पाए। तो दोस्तों ये थी किंग खान की कोशिश उनकी टीम के लिए। उसके बाद आती है टीम Chennai Super Kings. तो इस टीम के कैप्टन है महेंद्र सिंह धोनी और ये टीम कोशिश कर रही है कि दुबई को ही अपना बेस बना लिया जाए। इसके साथ साथ ये टीम ये भी ट्राई कर रही है कि आई आईसीसी एकेडमी को ही ये अपना प्रैक्टिस बेस बना ले ताकि ये दुबई में ही रह पाएँ और प्रैक्टिस भी अच्छे ग्राउंड में कर पाएँ। तो दोस्तों, महेंद्र सिंह धोनी की प्लानिंग मुझे सबसे अच्छी लगी क्योंकि ये आईसीसी एकेडमी में ही प्रैक्टिस के लिए जगह ढूंढ रहे हैं और दुबई में, जो कि दुबई में ही मैच होने वाले हैं, तो ये बाहर भी जाना नहीं चाहते हैं ताकि टाइम कम लगे इनको मैच तक, ग्राउंड तक पहुंचने में और ये अपनी प्रैक्टिस अच्छे से कर पाए। तो दोस्तों, महेंद्र सिंह धोनी काफ़ी परफेक्ट सोचते हैं, बाकी टीम भी अच्छा ही सोच रही है कि वो पब्लिक के कांटेक्ट से दूर रह पाए। दोस्तों, ये INSIDE NEWS अभी तक उस टीमों की सामने आई है, जैसे ही बाकी टीमों की सामने आती है मैं ज़रूर आपके लिए एक वीडियो और लेके आऊँगा। तो दोस्तों, ये अब तक की टीम्स थी जिनके बारे में पता लग चुका है कि ये कहाँ रुकने वाली है और किधर रुकने का ट्राई कर रही हैं। तो दोस्तों, हमारे साथ बने रहिए ताकि हर खबर आप तक पहुंचे। सबसे पहले चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें। और ये वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों।